जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है Success World MCQ चैनल पर। तो चलिए आज के इस वीडियो में मॉडर्न हिस्ट्री से 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लिए हैं, जो कि पिछले कई एग्जाम्स में बार-बार पूछे जा रहे हैं और ये सभी प्रश्न आने वाले एग्जाम्स में भी पूछे जाएंगे। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है, हरिजन सेवक संघ की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई? और फ्रेंड्स, अगर आपको इनमें से किसी भी प्रश्न का आंसर आता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर लिखते जाएंगे। आंसर लिखने से आपको प्रश्न ज़्यादा दिन तक याद रहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब अगर आपने ऑप्शन सी को दिया है तो बिल्कुल सही जवाब दिया है। महात्मा गांधी के द्वारा 1932 ईस्वी में हरिजन सेवक संघ की स्थापना की गई थी और इसके प्रथम अध्यक्ष थे घनश्याम दास बिड़ला। आपसे पूछ सकता है, नोट कर लीजिएगा, हरिजन सेवक संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो घनश्याम दास बिड़ला थे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, भारत के आज़ादी के समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी? ये प्रश्न कई बार एग्जाम्स में पूछे गए हैं। इस प्रश्न का सही जवाब है option A Labour Party. Bharat की आज़ादी के समय यानी कि 15 अगस्त 1947 के समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी? तो लेबर पार्टी हो जाएगा, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, भारत के आज़ादी के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? यह भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए क्लीमेंट एटली। भारत की आज़ादी के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? काफ़ी बार पूछा गया प्रश्न है। तो देखिए, भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और फ्रेंड्स, सेशन के एंड में अपना अपना स्कोर जरूर देना है कि आपने कितने प्रश्न का सही सही जवाब दिए 25 में से। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए, इसका सही जवाब हो जाएगा option A W C Banerjee. Option में डब्ल्यू सी बनर्जी दिया गया, यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना 28 दिसंबर 1885 ईस्वी को ए ओ ह्यूम के द्वारा होता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो अभी हमने बताया कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 ईस्वी को ए ओ ह्यूम के द्वारा किया गया था। तो राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके एग्जाम के लिए।
तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। ये कब बनी थी? तो याद रखना है 1917 के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी इसने, एनी बेसेंट ने। अगर आपसे पूछे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी, तब राइट आंसर सरोजनी नायडू हो जाएगा, ध्यान रखना है। लेकिन फिलहाल इसका राइट आंसर एनी बेसेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा गांधी जी ने कांग्रेस के किस एकमात्र अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? इस प्रश्न पर स्टार लगा रहे हैं, ये प्रश्न आने वाले एग्जाम्स में जरूर छपेंगे। इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा बेलगांव अधिवेशन, जो कि 1924 ईस्वी में हुआ था कर्नाटक में। ध्यान रखना है, कर्नाटक के बेलगांव अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, रॉलेट एक्ट किस वर्ष में पारित हुआ था? इसका सही जवाब है वर्ष 1919 ईस्वी में। वर्ष 1919 ईस्वी में रॉलेट एक्ट पारित हुआ था। इसे काला कानून भी माना जाता है रॉलेट एक्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, गांधी जी ने सर्वप्रथम भारत में सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया? आंसर करते जाएंगे आप लोग। देखिए अगर आपसे पूछे कि गांधी जी ने सर्वप्रथम सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया, तो दक्षिण अफ्रीका हो जाएगा। ठीक है, कहाँ हो जाएगा? दक्षिण अफ्रीका में। लेकिन भारत में पूछे तो चंपारण में हो जाएगा। इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। चंपारण में कब किया था, डेट भी पूछा जाता है, तो वर्ष 1917 में किया था, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, चौरी चौरा कांड में घटना कब घटी थी? यानी कि चौरी चौरा कांड जो है ये घटना कब घटी थी? तो देखिए इसका पूरा डेट है 4 फरवरी 1922 को। यहाँ पे लिख देते हैं 4 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड हुआ था। देखिए असहयोग आंदोलन के दौरान ये कांड हुआ था, चौरी चौरा कांड। अब बात करते हैं असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब होती है, तो 1 अगस्त लिख लीजिए, 1 अगस्त 1920 ईस्वी से असहयोग आंदोलन स्टार्ट होता है। और असहयोग आंदोलन की समाप्ति कब होती है, तो फरवरी 1922 ईस्वी में इसी कांड के कारण यानी कि चौरा चौरी कांड के कारण असहयोग आंदोलन को बंद कर दिया गया था, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह किसने कहा था? तो देखिए स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह कहा था बाल गंगाधर तिलक ने, यानी कि लोकमान्य गंगाधर तिलक। 20 प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से त्यागपत्र देने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने निम्नलिखित की स्थापना की थी। और फ्रेंड्स अगर आपको आगे भी इसी तरह के वीडियो चाहिए तो फटाक से चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक सबसे पहले पहुंचता रहे। और सेशन को भी जरूर लाइक करेंगे। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी फॉरवर्ड ब्लॉक। ध्यान रखना है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से त्यागपत्र देने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने वर्ष 1900, डेट को भी याद रखना है, पूछा जाता है, वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, महात्मा गांधी द्वारा चंपारण सत्याग्रह शुरू हुआ था। ये प्रश्न कई बार एग्जाम्स में पूछे गए हैं और आने वाले एग्जाम्स में भी पूछे जाएंगे। तो देखिए, महात्मा गांधी द्वारा चंपारण सत्याग्रह हुआ था वर्ष 1917 ईस्वी में। सी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए, बात करते हैं गदर पार्टी की स्थापना, तो इसकी स्थापना 15 जुलाई, लिख लीजिए आप लोग, 15 जुलाई 1913 ईस्वी को कहाँ पर? तो सैन फ्रांसिस्को में होती है। और इसके संस्थापक कौन थे? तो सरदार सोहन सिंह भाकना। ध्यान रखना है, पूछा जाता है इसके संस्थापक और जो अध्यक्ष थे सरदार सोहन सिंह भाकना थे, याद रखना है। सैन फ्रांसिस्को इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, किस राष्ट्रीय नेता को लोकहितवादी कहा गया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा गोपाल हरि देशमुख को। गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी कहा गया है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। तो देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था वर्ष 1942 ईस्वी में। 20 प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसका पूरा डेट है 8 अगस्त 1942 को। और ध्यान रखना है, इसी आंदोलन में यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन में ही महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है कि करो या मरो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने दिया था। किस आंदोलन में दिया था? भारत छोड़ो आंदोलन में दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, 1905 में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी को किसने आरंभ किया? आपको ध्यान रखना है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना कब होती है? तो 1905 ईस्वी में। और इसको किसने आरंभ किया था? इसका सही जवाब है गोपाल कृष्ण गोखले ने। इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा कहाँ पर? तो पुणे महाराष्ट्र में किया था, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो देखिए, इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, आप सभी जानते हैं सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा दिया था। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये भी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, किस कांड के कारण असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए, इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा चौरी चौरा, जो कि राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा। ये कांड कब हुआ था? तो अभी हमने ऊपर बताया 4 फरवरी 1922 ईस्वी को चौरी चौरा कांड होता है। और असहयोग आंदोलन की शुरुआत 1 अगस्त 1920 और समाप्ति वो पूछे तो फरवरी 1922 में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा चौरी चौरा कांड में। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते हैं? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, खान अब्दुल गफ्फर खान को सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है। सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में कांग्रेस दो भाग यानी कि नरम दल और गरम दल में विभाजित हो गई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके एग्जाम के लिए, बार बार ये प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए सूरत अधिवेशन। और ये अधिवेशन कब हुआ था, तो इससे संबंधित जितने भी आपको प्रश्न बता रहे हैं सभी को नोट डाउन कर लीजिए। तो देखिए सूरत अधिवेशन हुआ हुआ था 1907 ईस्वी में, और इस अधिवेशन की अध्यक्षता पूछे तो रास बिहारी बोस के द्वारा इस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी, जिसमें क्या हुआ था, नरम दल और गरम दल दो भागों में बटा था, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन पहला ब्रिटिश था जिसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके एग्जाम के लिए। तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा option A George Yule. George Yule ये पहले ब्रिटिश थे जिसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। कब की थी? तो देखिए अठारह सौ अठासी ईस्वी के इलाहाबाद अधिवेशन में इन्होंने अध्यक्षता की थी, ध्यान रखना है। आज के सेशन का आखिरी प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में वंदे मातरम को पहली बार गाया गया था? मोस्ट रिपीटेड प्रश्न है। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी अठारह सौ छियानवे का जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ था उसी में वंदे मातरम को पहली बार गाया गया था, ध्यान रखना है। और इस अधिवेशन की अध्यक्षता भी पूछा जाता है किसने किया था, तो रहीमतुल्ला एम सयानी ने किया था, ध्यान रखना है। तो आज के सेशन में मॉडर्न हिस्ट्री से संबंधित आपको 25 मोस्ट रिपीटेड प्रश्नों को बताया गया, जो कि अक्सर एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।